आज हम आपको रेफरेंस टैब के table of content ऑप्शन के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। मान लीजिए कि आप Microsoft Word में एक लंबे दस्तावेज पर काम कर रहे हैं, जैसे कि एक Academic document या एक बड़ी रिपोर्ट। प्रोजेक्ट के आधार पर यह दर्जनों या सैकड़ों Pages लंबा हो सकता है। यह याद रखना कठिन हो सकता है कि यदि कोई दस्तावेज इतना व्यापक होने पर किन Pages में कौन सी जानकारी है। Microsoft Word में आपको सामग्री की एक टेबल बनाने का एक आसान तरीका है table of content, जिससे आप अपने लेसन को व्यवस्थित और एक्सप्लोर करना आसान हो जाता है। सामग्री की टेबल बुक्स की शुरुआत में चैप्टर लिस्ट के समान है। यह दस्तावेज एक प्रत्येक सेक्शन के साथ-साथ उस पेज संख्या को सूचीबद्ध करता है जिस पर यह शुरू होता है। तो चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Table of content का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है, जिसमें आप देखेंगे हमने पहला जो पेज है बिल्कुल ब्लैंक लिया हुआ है और बाकी के Pages पे हमने यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है। और आपको समझने में आसान हो इसलिए हमने यहाँ पर पेज नंबर को भी यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। आप देखेंगे पेज नंबर दो, तीन से लेकर के लास्ट आठ नंबर तक पेज हमने यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। और जितने भी हमने Pages यहाँ पर इंसर्ट किए हैं सभी Pages में हमने कुछ यहाँ पर हेडिंग्स और उनकी सब हेडिंग्स यहाँ पर क्रिएट की हैं। तो table of content का यूज़ करने से पहले इन सभी Pages में हमें यहाँ पर हेडिंग्स का यूज़ करना होगा। आप देखेंगे होम टैब में हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टाइल के नाम से, और यहाँ पर आप देखेंगे हेडिंग वन और हेडिंग टू हमें दिखाई देगा। इनमें से हमें किसी ना किसी हेडिंग का यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट में हेडिंग्स का यूज़ कर लेते हैं। इसके लिए हम चले जाते हैं व्यू टैब पर और यहाँ पर हम इसे वन पेज पर क्लिक कर लेते हैं ताकि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर हमें क्लियर दिखाई दे। अब सबसे पहले हम चले जाते हैं पेज नंबर दो पर। पेज नंबर दो पर जाने के बाद इस वाले हेडिंग को हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया और होम टैब में जाने के बाद हमने इसे कन्वर्ट कर दिया हेडिंग वन में। हम हेडिंग वन में जैसे इसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हेडिंग वन में हमारा डॉक्यूमेंट कन्वर्ट हो चुका है। इसके बाद स्क्रॉल करके हम यहाँ से नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर सेम पेज पर एक और हेडिंग हमें दिखाई दे रही है, यानी इस हेडिंग को हम इसकी सब हेडिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हेडिंग टू आपको दिखाई देगा। आपको यहाँ पर हेडिंग टू पे सीधे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे हेडिंग टू पे क्लिक करेंगे तो आपका ये डॉक्यूमेंट जो होगा वो हेडिंग टू में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरीके से स्क्रॉल करके हम नीचे और आ जाते हैं। पेज नंबर थ्री पर इस पहली वाली लाइन को हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और इसे भी हम यहाँ पर हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं। हेडिंग वन में कन्वर्ट करने के बाद नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद बाकी की जितनी भी हेडिंग्स हैं उन सभी को हम यहाँ पर हेडिंग टू में कन्वर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने इसको भी हेडिंग टू में कन्वर्ट कर लिया और इसको भी हमने हेडिंग टू में यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया।
और नीचे जाने के बाद इस वाले डॉक्यूमेंट को हम वापस से हेडिंग वन कन्वर्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये पेज नंबर फोर पर है तो यहाँ पर हम इसे हेडिंग वन दे देते हैं। हेडिंग वन देने के बाद नीचे आते हैं तो इस वाले डॉक्यूमेंट को हम यहाँ पर हेडिंग वन देंगे तो यहाँ पर हम एंटर प्रेस करके इसको नेक्स्ट पेज पर शिफ्ट कर देते हैं। नेक्स्ट पेज पर शिफ्ट करने के बाद हम इस डॉक्यूमेंट को वापस से सिलेक्ट करते हैं और इसे भी हम हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं। नीचे की तरफ आने के बाद इस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके हम इसे हेडिंग टू बना देते हैं और उसके बाद इसे भी सिलेक्ट करके हम यहाँ पर हेडिंग टू बना देते हैं। इसी तरीके से आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे उन सभी डॉक्यूमेंट में आपको हेडिंग वन और हेडिंग टू का यहाँ पर यूज़ करना है। विदाउट हेडिंग वन और हेडिंग टू का यूज़ किए बिना आप यहाँ पर Table of Content का यूज़ नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट्स में हेडिंग वन और हेडिंग टू का यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं। अब देखेंगे हमने सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर हेडिंग्स में कन्वर्ट कर लिया है। इसके बाद इसे भी सिलेक्ट करके हम इसे भी हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं और सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे हेडिंग वन में कन्वर्ट हो चुके हैं। सभी डॉक्यूमेंट को हेडिंग्स में कन्वर्ट करने के बाद हम चले जाते हैं सबसे ऊपर पहले वाले पेज पर, यानी ब्लैंक वाले पेज पर। अब इसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पर इसे मल्टीपल Pages व्यू में ला देते हैं ताकि आपको डॉक्यूमेंट बनता हुआ यहाँ पर दिखाई दे। इसके बाद ब्लैंक वाले पेज पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है यहाँ से रेफरेंस टैब के अंदर। रेफरेंस टैब पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर Table of Content का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे content के फॉर्मेट यहाँ पर दिखाई देंगे, जिसमें से आप किसी भी एक फॉर्मेट को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर ऑटोमेटिक टेबल टू को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर content क्रिएट हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो व्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पर वन पेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने Table of Content का फॉर्मेट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। आप देखेंगे मल्टीपल मॉनिटर कंट्रोल वाला जो हमारा हेडिंग है वो यहाँ पर पेज नंबर दो पर है और उसी के नीचे आप देखेंगे अंडो एवरीवेयर की जो लाइन है वो यहाँ पर हमने सब हेडिंग क्रिएट की थी जो यहाँ पर पेज नंबर दो पर ये भी रिप्रेजेंट कर रही है। तो इसको मैं दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो पेज नंबर वन पर आप देखेंगे हमारी हेडिंग वन थी और उसके नीचे आप देखेंगे अंडो एवरीवेयर का जो ऑप्शन है वो पेज नंबर दो पर ही है, जो इसकी सब हेडिंग आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसी तरीके से आप देखेंगे आपका यहाँ पर content क्रिएट हो चुका है। इसके अलावा Table of Content पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा, more table of content from office dot com. यानी यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऑनलाइन भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। Table of Content के बहुत सारे फॉर्मेट आपको यहाँ पर ऑनलाइन भी मिल जाते हैं। इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कस्टम Table of Content का, यानी यहाँ पर आप अपने हिसाब से Table of Content का जो फॉर्मेट होता है उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा Table of Content का, और यहाँ पर आपको हेडिंग्स यहाँ पर दिखाई देंगे, heading one, heading two, heading three के नाम से। और इसी तरीके से आप देखेंगे वेब प्रीव्यू भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और यहाँ पर अगर आप डॉट्स की जगह पे लाइंस क्रिएट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर लेवल्स को डिफाइन करना चाहते हैं तो अभी देखिए हमारे पास यहाँ पर थ्री हेडिंग्स यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही है। अगर आप इसे इंक्रीज करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपकी हेडिंग्स यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगी। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे फॉर्मेट्स आपको दिखाई देंगे, जिसमें से कोई भी फॉर्मेट आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लासिक फॉर्मेट यूज़ किया तो क्लासिक फॉर्मेट में आप देखेंगे यहाँ पर हमारे पेज नंबर दिखाई दे रहे हैं, हेडिंग्स दिखाई दे रही है, बट बीच में कोई भी डॉट या कोई भी लाइन आपको दिखाई नहीं देगी।
इसी तरीके से यहाँ पर आप नीचे की तरफ जाएंगे, फैंसी का अगर यूज़ करेंगे तो फैंसी में भी आपका जो हेडिंग होगा वो बिल्कुल सीक्वेंस में आपको दिखाई देगा और पेज नंबर आपको दिखाई देगा, बट यहाँ पर कोई भी लाइन इंसर्ट नहीं होगी। तो मोस्टली हम यहाँ पर फ्रॉम टेम्पलेट्स का यहाँ पर यूज़ करेंगे और यहाँ से आप जो भी डॉट्स या लाइन जिसका भी यूज़ करना चाहें वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आपको और दिखाई देंगे, जिसमें लिखा है show page numbers and right align page number. इसका मतलब यह है कि आपका जो पेज नंबर होगा वो यहाँ पर शो होना चाहिए, तो उसे आप यहाँ पर शो करा सकते हैं। अगर आप इसे यहाँ से टिक हटा देंगे तो आप देखेंगे पेज नंबर आपका यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। इसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा राइट अलाइन पेज नंबर का। इस पर अगर आप टिक हटा देंगे तो आपका जो पेज नंबर का अलाइनमेंट होगा वो राइट से हट करके बिल्कुल हेडिंग के साथ में आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो मोस्टली हम यहाँ पर राइट अलाइन को भी यहाँ पर सेलेक्ट करके रखेंगे ताकि जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो थोड़ा सा अच्छा दिखाई दे। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा use hyperlink insert of page number, यानी कि अगर आप इस हेडिंग पर कंट्रोल के साथ क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप उस हेडिंग पर पहुंच सकते हैं। अगर आप इस पर टिक रखेंगे तो इसके ऊपर लिंक का यूज़ होगा और अगर इस पर टिक नहीं रखेंगे तो लिंक का यहाँ पर यूज़ नहीं होगा। तो इसको सेलेक्ट करके जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर येस टू ऑल का एक ऑप्शन आएगा। इस पर हम यहाँ पर इसे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने वो content यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो कंट्रोल को दबा करके जैसे हम पहली वाली हेडिंग पर यहाँ पर आकर के क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा current document control plus click to follow link, यानी इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली हमें जंप करा देगा हमारी हेडिंग वन पर, यानी इसका लिंक क्रिएट हो चुका है उस table of content से। इसके अलावा आप किसी भी हेडिंग पर जाकर के जैसे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप उसी जगह पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे। तो इस तरीके से आप table of content में डायरेक्टली लिंक भी क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप लिंक को हटाना चाहते हैं तो आप कस्टम ऑप्शन पर जा करके यहाँ से आपको इस टिक को हटाना होगा, जिससे आपका लिंक यहाँ पर हट जाएगा। तो इस तरीके से आप table of content के इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम नीचे की तरफ हम जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा रिमूव table of content का। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी यहाँ पर content होगा वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, यानी जो भी हमने table of content यहाँ पर क्रिएट किया था वो यहाँ से हट जाएगा। तो हम कंट्रोल जेड करके इसे वापस से इंसर्ट कर लेते हैं। इंसर्ट करने के बाद हम इस table of content को यहाँ पर सेलेक्ट करके रखते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा save selection to table of content gallery. इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप इस content को बिल्डिंग एंड ब्लॉक्स में यहाँ पर सेव कर सकते हैं और इस तरीके से आप अपने content को यहाँ पर परमानेंटली सेव करके भी रख सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा अपडेट टेबल का। अपडेट टेबल का किस तरीके से यूज किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ से चले जाते हैं पेज नंबर नंबर दो पर और पेज नंबर दो पर जाने के बाद मान लीजिए हमने यहाँ से कुछ मैटर को सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया और अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरी हेडिंग होगी वो सिर्फ इतनी ही मुझे हेडिंग रखनी है, इससे ज़्यादा मुझे हेडिंग यहाँ पर नहीं रखनी। बट अगर हम table of content की ओर जा करके देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके अंदर पूरी की पूरी लाइन आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो आपको क्या करना है, सीधे अपडेट टेबल पर यहाँ पर क्लिक करना है। अपडेट टेबल पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन होगा आपका अपडेट पेज नंबर ओनली, यानी इसको सिलेक्ट करके अगर आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका पेज नंबर सिर्फ अपडेट होगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, इसमें लिखा है अपडेट एंटर टेबल, यानी आपने अपने टेबल में कोई भी डाटा एक्स्ट्रा इंसर्ट किया है तो वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे हम इसे सेलेक्ट करके ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारी लाइन में जो भी हमने डाटा यहाँ से डिलीट किया था वो यहाँ से अपडेट हो चुका है। इसी तरीके से अगर आप पेज नंबर में कोई चेंजेस करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर किसी पेज को शिफ्ट कर देते हैं, यहाँ पर हमने इसको सेलेक्ट किया और कंट्रोल एंटर करके हमने यहाँ से पेज ब्रेक कर दिया। पेज ब्रेक करने के बाद आप देखेंगे हमने कुछ कंटेंट यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है पेज नंबर दो से तीन पर। अब दो से तीन पर हमने जो पेज नंबर शिफ्ट किया है मैं उसे भी अपडेट करना चाहता हूँ, तो इसमें मैं वापस से अपडेट टेबल को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके जैसे मैं यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे हमारा पेज नंबर यहाँ पर अपडेट हो चुका है। अभी जो हमारा पेज नंबर था वो पेज नंबर दो पर ये दोनों कंटेंट आ रहे थे। अब आप देखेंगे तो ये दोनों के दोनों कंटेंट हमारे पेज नंबर तीन पर शिफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप table of content के सभी ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे table of content में यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा अपडेट टेबल का। तो ये अपडेट टेबल का ऑप्शन वही है जो मैंने रिसेंटली अभी आपको बताया। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने कंटेंट में जो भी चीज अपडेट करना चाहते हैं डायरेक्टली आप इस पर क्लिक करके वहां से उसे अपडेट कर सकते हैं। और उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा एड टेक्स्ट का, और एड टेक्स्ट में आप देखेंगे आपको यहाँ पर लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। तो इस लेवल का किस तरीके से यूज किया जाता है मैं वो भी आपको क्लियर कर देता हूँ। इसके लिए हम यहाँ पर पेज नंबर दो पर आ जाएंगे। दो पर आने के बाद हम इसमें से किसी भी वर्ड को सिलेक्ट करके मान लीजिए हम उसे हेडिंग में कन्वर्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने फॉर मैक यूजर को यहाँ पर सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हम इसे किसी लेवल में कन्वर्ट कर देते हैं। मान लीजिए हमने इसे यहाँ पर लेवल थ्री में कन्वर्ट कर दिया। लेवल थ्री पर इसे कन्वर्ट करने के बाद आप ऊपर की तरफ जैसे ही जाएंगे table of content वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर अपडेट टेबल को सिलेक्ट करके यहाँ पर अपडेट एंटर टेबल को सिलेक्ट करके जैसे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने फॉर मैक यूजर के नाम से हमारा वो डेटा यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। यानी कि आप अपने कंटेंट में कोई भी लेवल अगर एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं, यानी कहीं पर भी आप हेडिंग के बजाय सब हेडिंग क्रिएट करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर लेवल्स का इजीली यूज कर सकते हैं। इसका मैं आपको एक और एग्जांपल क्रिएट करके बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर आ गए पेज नंबर तीन पर। पेज नंबर तीन पर आने के बाद यहाँ पर हम कुछ हेडिंग को यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया excel infotech, और excel infotech लिखने के बाद इस वर्ड को हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम चले जाते हैं वापस से एड टेक्स्ट पर, और एड टेक्स्ट पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम इसे किसी लेवल में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इसको दे दिया लेवल वन। लेवल वन में इसे जैसे हम कन्वर्ट करेंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट एक तरीके से लेवल में कन्वर्ट हो जाएगा। आप कह सकते हैं एक तरीके से हेडिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। और उसके बाद जैसे यहाँ पर आपने table of content को आप अपडेट करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर आपको अपडेट एंटर टेबल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जैसे ओके बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर excel infotech के नाम से आपके सामने एक और हेडिंग यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप table of content का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।